ऐसे नहीं गाते हैं, है ना, कि याद द पूरा नहीं बोलते हैं उसको, वो क्लोज एंडिंग है। तो याद, फरियाद, सबब, बब, ये भी क्लोज एंडिंग है। तो इनको गाने का तरीका होता है, ऐसे नहीं कि दिल धड़कने, ऐसे थोड़ी गाएंगे कि दिल धड़कने, दिल दिल, क्लोज एंडिंग है कि नहीं है। तो इसको गाने का तरीका यही होता है, दिल धड़कने का सबब या का सबब याद आया, ना कि याद आया। ये छोटी छोटी बारीकियां हैं कि आप जब गाते हो तो कैसे शब्दों का ख्याल रखना है।
हाँ, मैंने नदिया किनारे देखे राम जी, मैंने Ganga Kinaare देखे राम जी, मैंने Ganga Kinaare देखे राम जी।
बाकी रियाज तो आपका चल ही रहा है अ उ ओम का, है ना, उसी में एक सांस में आप ओम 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 तक आ ही रहे हैं, ठीक है। करने को हम उसमें आगे भी बढ़ सकते हैं, जैसे Baarahkhadi का riyaz होता है, है ना। अब Baarahkhadi के रियाज में क्या है, उसमें और अ उ ओम के रियाज में ज़्यादा फर्क नहीं है, मतलब प्रक्रिया में ज़्यादा फर्क नहीं है। जो उसका प्रोसेस है, प्रोसेस सेम ही है, वही एक सांस, वही अक्षर, वही प्रोनाउंसिएशन, वही उच्चारण जो हमने अ उ ओम में देखा था, वही सारी प्रक्रिया इसमें भी करनी है। बस ये फ़र्क है कि इसमें एक पाँच की जगह आपके बारह स्वर आ जाएंगे। स्वर और व्यंजन होते हैं हमारी वर्णमाला में, अ आ ए ई उ ऊ ए ऐ ओ औ अंग अह, ये बारह हमारे स्वर होते हैं। लेकिन अब इसमें ध्यान देने वाली ये बात है, जैसा कि मैंने वो ऑडियो भी आपको दिया था पोएट्री और मीटर का, उसमें मैंने समझाया था कि जो दीर्घ स्वर होते हैं, यानी आ ई ओ ए, ओ क्या औ, है ना, अह, ये जो है ए, ये बड़े वाले स्वर हैं, दीर्घ स्वर हैं, तो इसमें क्या एक मात्रा एक्स्ट्रा पड़ती है, ठीक है। और बाकी जो ह्रस्व स्वर हैं वो एक मात्रा छोटे रहते हैं, जैसे अ आ ए ई। अब इसको अगर मैं गिनती में करके दिखाऊं तो वैसे तो बारह बनते हैं कि अ आ ई ई उ ऊ, ऐसे गिनोगे तो बारह बनेंगे, लेकिन इसका रियाज जब करना हो तो कैसे करना होता है, अ आ आ आ, एक मात्रा एक्स्ट्रा तक बोलना होता है आपको, है ना, दो मात्रा हो जाती है इसकी कि अ आ ई ई उ ऊ ए ऐ ओ औ अंग अह, ठीक है, ऐसा जाता है। यानी छह तो छह मात्रा में और छह बारह मात्रा में, तो बारह प्लस एक्स्ट्रा छह आपकी बन जाती है, यानी अठारह मात्रा, अठारह मात्रा में आपका बनेगा। वैसे हम बारह मात्रा में ही करते हैं इसको, बारह मात्रा में ताल, एक ताल लगा लेंगे पीछे, या फिर इसके जो सुर हैं वो इस तरह से रियाज करने के बनते हैं। सा लगा लिया आपने, पहली काली पे कर रहा हूं मैं। <clears throat> आ आ ई उ ए ऐ ओ औ अंग, एक ही सुर पे, जैसा कि औ ओम किया था भाई, औ ओम में भी ऐसा थोड़ी कि ऊपर नीचे हो रहा था कि आ उ ओ आम, ऐसा थोड़ी कर रहे थे, अलग अलग सुर पे, एक ही सुर पे कर रहे थे। उसी तरह ये बारह भी आपको एक ही सुर पे बोलने होंगे, बस ध्यान ये रखना है कि जहां जहां दीर्घ सुर आएगा वहां एक मात्रा एक्स्ट्रा बोलनी है, ठीक है। सिंपल सी टेक्निक है ये। आ, आ, जो लय है, एक बार एक लय पकड़ लोगे, एक दो तीन चार, और लय वो पकड़ना जिसमें हो सके तो ये अठारह अक्षर एक ही सांस में आ जाएं, है ना। वैसे तो बारह अक्षर हो रहे हैं, ट्वेल्व हो रहे हैं, लेकिन रिमेनिंग जो छह हैं, छह छोटे होते हैं, छह बड़े होते हैं, तो बारह बनते हैं, है ना। लेकिन ये जो छोटे वाले छह हैं ये तो छह ही मात्रा तक हैं, लेकिन जो बड़े वाले छह हैं वो एक एक मात्रा एक्स्ट्रा है, तो वो बारह हो गए टोटल। तो twelve plus six is eighteen, तो अठारह अक्षर हमारे एक ही सांस में आए। कैसे करेंगे? आ, आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, है ना। भले आप ये कर सकते हो, तीन तीन का सेट बन जाएगा, आ, आ, ई, है ना। उसके बाद सांस ले लो, है ना, ये भी कर सकते हो, है ना। लय इस तरह से आप चुनो कि हर तीन तीन के बाद सांस ले लो, लेकिन पैटर्न यही रहना चाहिए कि अ आ ए ई, ऐसे ही पढ़ेंगे इसको। बचपन में जब बारह खड़ी याद कराई जाती है तब भी छोटे बच्चों को ऐसे ही तो पढ़ाते हैं कि अ आ ए ई ओ उ, ऐसे क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि यही एक्चुअली में इनका प्रोनाउंसिएशन है।
ए आई को कैसे बोलेंगे फिर? ए ए हम तो ए आई ओ औ बोलते।
ए ए आओ नहीं बोलेंगे, ए बोलेंगे, वो अय नहीं बोलेंगे। जैसे ऐनक होती है, है ना, ए से मात्रा अगर बनाते हैं तो ए से बनती है एक, एक, और ए से बनती है ऐनक।
ए ए
ऐनक नहीं बोलते हैं अपन, ऐनक बोलते हैं क्या?
ए अ
या औरत, औरत नहीं बोलते हैं, औरत बोलते हैं। औ, औ, वो ए डब्ल्यू डब्ल्यू वाला, इंग्लिश वाला औ, औ का साउंड है ये, है ना। ओ, औ, अ, आ, अ से अनार, आ से आम, है ना। जैसे कि मैंने आपको बोला था कि जब अ का रियाज करना है तो अनामिका, अनामिका, अक्षर जो शब्द के सहारे हम रियाज कर रहे थे, ठीक है।
ओ
तो अ से बना अनार, अनामिका, तो अ अ अ, उसकी ध्वनि आप देख लो कैसे जाएगी।
ओ
और आ से आम, है ना, आम, ठीक है। फिर अ आ ई, ई से, ई से क्या बनेगा?
ई
इक, इक, इमली, है ना, इक, इमली, या और छोटे ई से क्या बन सकता है?
ई इमली ई इमली।
इकतारा, है ना, एक तारा, एक इमली, है ना, ये ई छोटा ई से इ, एक एक ऐसे बोलते हैं ना। जब उस शब्द को बोल के देखो, एक तारा, एक तारा, तो ई कितना बोला गया, इतना सा बोला गया, छोटा सा बोला, एक तारा नहीं बोला, है ना, एक तारा, एक इमली, यानी उसको बोलते ही दूसरा शब्द जो है वो आ जाता है। इसका रियाज करने से, इन प्रोनाउंसिएशंस को करने से क्या होगा, जबान साफ होगी, शब्द बोलने का तरीका मालूम चलेगा, कौन सा शब्द किस सुर में किस तरह से गाना है, है ना। ये ध्यान देने वाली बातें होती है जो लोग ध्यान नहीं देते हैं। <clears throat> जब कॉम्पोजिशन होती है, जब कोई गाने की धुन बनती है ना, तो इस चीज़ का ख्याल रखा जाता है कि कौन से शब्द क्लोज्ड एंडिंग क्लोज एंडिंग वाले हैं और कौन से ओपन ओपन एंडिंग वाले हैं, है ना। ये गाते समय भी ध्यान रखना है। जैसे मेरा नाम क्लोज एंडिंग वाला है, निषाद, निषाद, है ना। अब निषाद, आद, इस काफिये से क्या क्या बन सकता है, याद, फरियाद, समझ रहे हो। तो इसमें क्या हो रहा है, आखिरी जो अक्षर है वो पूरा नहीं बोला जा रहा है। जैसे निशा, निशा, ये कर देंगे तो ये ओपन एंडिंग है, ये बड़ा एंड हो रहा है, है ना। तो इसको आप एक मात्रा एक्स्ट्रा भी गा सकते हो, जैसे निशा, अगर निशा किसी शब्द में आया है ना, रात मतलब होता है उसका, तो अगर वो किसी में आया तो ऐसे गाओगे। या फिर आ, ऐसा और एक और बताओ ओपन एंडिंग कोई,
इंसा इंसा इंसा।
इंसान, है ना। जैसे इंसान बोलेंगे, इंसान का शॉर्ट होता है इंसान, इंसान, तो इंसान के आगे इतना आलाप लिया तो ले सकते हो, या फिर इंसान आ लंबा ले सकते हो, लेकिन यही अगर इंसान होता तो नहीं ले सकते थे। इंसान, उसको वहीं बंद करना पड़ जाता है ना। उसमें अब ऐसे नहीं ना, ऐसे नहीं कर सकते हो, है ना, कि इंसान, वो उसी आ करके ही न होगा। अब मैं अगर निषाद भी बोलता हूं तो आ निषाद, समझ रहे हो, वो द फिर आखिर में ही बोलना पड़ेगा, मैं द को नहीं घुमा सकता, ठीक है। तो इसी तरह से हमें गाना गाना होता है, इसीलिए हम ये वॉवल्स, इन अक्षरों का रियाज करते हैं कि कौन सा जो दीर्घ सुर है इसको कैसे गाएंगे। जैसे दिल धड़कने का सबब याद आया, दिल धड़कने का सबब याद आया। तो अब इसमें याद, याद क्लोज एंडिंग वर्ड है, तो अब इसमें याद आया ऐसे नहीं गाते हैं, है ना, कि याद द पूरा नहीं बोलते हैं उसको, वो क्लोज एंडिंग है। तो याद, फरियाद, सबब, बब, ये भी क्लोज एंडिंग है। तो इनको गाने का तरीका होता है, ऐसे नहीं कि दिल धड़कने, ऐसे थोड़ी गाएंगे कि दिल धड़कने, दिल दिल, क्लोज एंडिंग है कि नहीं है? तो इसको गाने का तरीका यही होता है, दिल धड़कने का सबब या का सबब याद आया, ना कि याद आया। ये छोटी छोटी बारीकियां हैं कि आप जब गाते हो तो कैसे शब्दों का ख्याल रखना है, है ना, कि अगर क्लोज एंडिंग वर्ड है तो उसकी कॉम्पोजिशन भी उस अनुसार होगी, उसकी कॉम्पोजिशन ओपन एंडिंग हो ही नहीं सकती, क्योंकि खींचोगे कहां, वो ज्यादा मात्रा तक जा ही नहीं सकता है, है ना भाई। दीर्घ सुर और ह्रस्व सुर की पढ़ंत करना सबसे पहले वो हमें सीखना होगा, इसीलिए हम ये वाला रियाज करते हैं। अ आ ए ई ओ उ ए ऐ ओ औ अंग। समझ रहे हैं आप? अ आ ए ई, और इसमें भी जैसा कि मैंने बताया था अ उ ओ ओम के रियाज में भी हमें मुंह का पूरा ख्याल रखना था, उसी तरह से इसमें भी मुंह का पूरा ख्याल जाएगा कि अगर ई ई तो ये होंठ आपको ऐसे स्ट्रेच करने पड़ेंगे। जब मैंने बोला था ना कि अ बोलना है तो होंठ स्ट्रेच नहीं होंगे, वरना तो वो ए हो जाएगा, है ना। तो भाई यहां पे ई ई ई ई, आप देख रहे हैं होंठ इधर खींचेंगे, ई ई, है ना। भाषा तो हम ऑलरेडी भी बोलते हैं, ये अक्षर आप भी बोलते हैं, मैं भी बोलता हूं, लेकिन इनमें स्पष्टता, सफाई लाने के लिए हमें थोड़ा अच्छा ध्यान दे के बोलना पड़ेगा, तभी एक सिंगिंग में काम आ पाएंगे ये सारे, ठीक है। तभी वो दिल धड़कने का सबब याद आया बनेगा, वरना क्या बन जाएगा। मैंने एक, एक बार पहले भी एक भजन का एग्जाम्पल दिया तो राजस्थान में अक्सर गाया जाता है,
हम्म।
कौन सा था वो? मीरा मीराबाई का भजन था।
वो आया।
पायो जी मैंने राम रतन राम रतन धन पायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। रामे में
में ई की मात्रा अपने आप जुड़ गई, जबकि जुड़नी नहीं चाहिए वहां। राम रतन धन पायो, है ना। राम रतन धन पायो नहीं है वो, है ना। तो उसी तरह ये कब हो पाएगा, ये हमको ध्यान देना पड़ेगा हर एक अक्षर पर। इसीलिए हम ऐसे अक्षरों का ही, स्वरों का रियाज करते हैं। ये स्वर ही तो हैं हिंदी वर्णमाला में, इनको क्या कहा जाता है? स्वर और व्यंजन। तो स्वर क्या होता है? स्वर साउंड होता है, साउंड नाद। संगीत में हमारे भी बारह सुर होते हैं, होते हैं कि नहीं? सात शुद्ध होते हैं, रेगधनी कोमल भी होते हैं और म तीव्र भी होता है। तो सात चार और एक, <clears throat> सात चार ग्यारह, ग्यारह एक बारह, तो बारह हमारे जब सुर यहाँ हैं तो बारह ही सुर वहां भी हैं, है ना। और ऐसा ही होता है यहाँ भी और वहां भी। तो ये पैरेलल क्यों है? क्योंकि ये संगीत में रियाज करने के योग्य हैं, तो इन्हें करना पड़ेगा, है ना। अब एक तो तरीका ये होता है कि इस तरह से रियाज करते हैं आप इसे, और बाकी ऐसे करते हैं।
अ आ इ उ ए ऐ ओ औ अंग ह।
ऐसे भी गा सकते हैं इसे, है ना। ये मैंने क्या किया, भैरव थाट में सारे गम प ध नि सा में
अ आ सा रे ग,
है ना। या फिर इसे ऐसे गाएं, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, है ना। तीसरे अलंकार में, तीसरा अलंकार हम गाते हैं, है ना,
सा रे ग रे ग म ग म प म प ध प ध नि ध नि सा।
तो क्योंकि भैरव थाट सवेरे में करेंगे तो तीसरे अलंकार में इसे गाएंगे ना, तो आरोह में भी एप्ट जाएगा, अवरोह में भी एप्ट आएगा, सेम मात्रा बैठेगी। कैसे?
सा रे ग तीन रे ग म छः ग म प नौ म प ध
नौ दस ग्यारह बारह, है ना,
प ध नी पंद्रह ध नी सा
अठारह, अठारह बीट्स हो गई, है ना, अठारह सुर हो गए और अठारह ही हमारे यहाँ सुर बन रहे हैं।
अ आ इ ई उ ए ऐ ओ औ अंग ह अ आ इ ई उ ए ऐ ओ औ अंग ह।
इससे एक और बेनिफिट देखिए क्या हुआ जब इसे अलंकार में किया। एक तो तरीका है कि इसे सा पर ही करना है, दूसरा तरीका है जब इसे तीसरे अलंकार में इन्वॉल्व होके किया, इसका बेनिफिट क्या हुआ, वॉइस कल्चर के अंदर आता है। वॉइस कल्चर क्या कहता है कि कौन से सप्तक में कितने ऊंचे कितने नीचे सुर में कौन सा अक्षर आप बोल रहे हैं, है ना। एक आपने अगर अक्सर जो क्लासिकल सीखे हुए जो होते हैं ना शास्त्रीय संगीत वाले, वो आलाप किस तरह से लेते हैं? जैसे हम नॉर्मली आलाप कैसे लेते हैं,
आ आ आ आ आ
ये आलाप था आकार का। आलाप बहुत सारे प्रकार के होते हैं, है ना, कई प्रकार के आलाप होते हैं। कैसे? पहला हो जाता है आकार का आलाप, जैसा ये मैंने लिया, यानी आ की ध्वनि को लेते हुए आप उन सुरों में गा रहे हैं, आ आ, ठीक है। फिर आ जाएगा ऊकार का आलाप, ऊ ऊ ऊ ऊ ऊ, ठीक है। फिर ईकार का आलाप, ई ई ई ई ई ई, ठीक ठीक। फिर एकार का आलाप, ए ना, ठीक है। एकार का आलाप अ आ, फिर आकार का आलाप हो गया अ, आकार का भी कर सकते हैं अ ना अ, अ। इससे क्या होता है, अलग अलग सप्तकों में, अलग अलग सुरों में देखा जाए तो ये हमारा क्लासिकल की चीज हो रही है, है ना। आप बोलो यार ये तो लाइट में कहाँ काम आ रही है, लाइट में कहाँ काम आ रही है, लाइट में भी तो शब्द गा रहे हो और वही शब्द अलग अलग सुरों पे जा रहे हैं, ऊंचे नीचे जा रहे हैं, तो वहां पे वो फोर्स नहीं आ पाता है। हमें क्या सुर का मैनेजमेंट नहीं आता है, जिसे कहते हैं वॉइस प्रोडक्शन, कि अगर ऊपर गया है सुर तो वो वॉइस बैलेंस नहीं होता, कई बार फट जाता है साउंड, है ना। जो हमें गाने में अच्छा लगता है ना, कोई भाई यार ये बढ़िया गा रहा है, वो गा क्या रहा है एक्चुअली में, उसको शब्दों का प्रोडक्शन वो अच्छा है, है ना, कि जब वो ऊपर जा रहा है तो कौन से शब्दों का इस्तेमाल कर रहा है और नीचे जा रहा है तब कौन से शब्दों का इस्तेमाल कर रहा है। सेम फोर्स नहीं होता है हमेशा। जैसे कि मैंने बताया ना, वो बच्चे को भी थप्पड़ मारोगे आप और एक किसी मुजरिम को भी मारोगे तो थप्पड़ का बैलेंस अलग होगा ना। वही सुरों का भी बैलेंस होता है कि जब आप ऊपर वाले सुर लगा रहे हो तो किस पंच से लगाओगे। अब जैसे आ आ उसी पंच से ऊपर नहीं गाते आप, आ, आ, ए, देखा आपने पंच कम कर दिया मैंने ऊपर, ए, ना, ना, रे, वरना उसी पंच से गाऊंगा तो आ, तो ये चिल्लाना लगेगा क्योंकि उसी पंच से मैं ऊपर गा रहा हूं, ठीक है। तो पंच का मॉड्यूलेशन होता है।
ये अलाप आपने किसी अलंकार के साथ किए हैं? ये अलाप जो किए साथ में, क्या
ये तो ऐसे ही रैंडम राग, कोई राग के सुर लिए भैरव में, उसमें मवदने द प जो राग का चलन था उसमें सुर की जगह मैंने आकार डाल दिया, है ना, वो किया, ठीक है। तो ये करने का मैं बेनिफिट आपको बता रहा हूं कि क्यों करना है ये जो मैं अभी रियाज आपको बता रहा हूं ना कि इन बारह अक्षरों का रियाज क्यों करना है, तो उसका क्या रीजन क्या है, क्योंकि हर सुर पर, हर ध्वनि पर, हर पिच पर हर ध्वनि अलग अलग प्रकार से निकलती है, ठीक है। ऊपर जब जाते हो तो आवाज हल्की सी दबा लेते हैं लोग, रे तना रे रे ना, ऐसे आलाप सुना है कभी किसी को करते हुए? रे तना ना तना रे ना, कुछ कुछ ये अलग अलग प्रकार के अक्षर बोलते हैं। वो अक्षर क्या होते हैं? ओम श्री अनंत हरि नारायण तू ही तरण तारण नारायण। ये एक मंत्र है जिस मंत्र को शास्त्रीय संगीत में गाया जाता है और ये मंत्र ध्रुपद गायकी का मंत्र है, ठीक है। आकार में आ ऐसे गाते हैं, लेकिन इसी को, इस मंत्र को स्लो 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 में इन स्वरों में अगर आप आलापते हैं तो ये नोम तोम का आलाप कहलाने लग जाता है, ठीक है। तो खैर मैं ये आपको इसलिए बता रहा हूं कि इतने प्रकार के आलाप होते हैं, ईकार, ऊकार, एकार, है ना। इसीलिए हमें इस अलंकार में जब हम ये करते हैं अ हा हा ई ही उ ए है ओ हो अंग, इससे क्या हुआ, नीचे भी हमने बड़े वाले अक्षर सारे बोल लिए, अ आ ई ई उ ऊ ऐसे गए और इसी में उल्टा आए, तो दोनों सप्तकों में हर प्रकार का सुर हमने बोल लिया, है ना। ये ये मतलब एक नए प्रकार का रियाज है, ये समझ लीजिए, और ये अक्षरों का रियाज है। अ हमने पहले ऊपर वाले पे अ नहीं बोला था, पहले अ, यहां अ बोलना और ऊपर अ बोलने में फर्क होता है। गा के देखिए अभी आप, हारमोनियम अगर आपके पास हो तो वही अ आप सा पर लगाइए और फिर वही अ ऊपर वाले सा पर लगाइए। अब यही ऊपर वाले सा पर अ लगाइए, है ना, फर्क महसूस हो रहा है। अब वहां पे आ बोलिए, उसी सुर पे आ बोलिए, थोड़ा लाउड बोल पाए कि नहीं? जब आ बोले तो थोड़ा लाउड बोल पाए, लेकिन अ बोले तो थोड़ा सा ऐसे बांधना पड़ा उसे पहले। अ ऐसा लगा कि हम कंट्रोल कर रहे हैं, उसे खींच रहे हैं, दबा रहे हैं। आ ये लाउड हो गया। ई ई उ ऊ। तो ये आवाज की एक्सरसाइज होती है, गले की एक्सरसाइज होती है कि आपको हर अक्षर हर सुर पे बोलना आना चाहिए। उससे क्या होता है, गले पे कंट्रोल पैदा होता है, है ना। अब कोई गाना होगा, जैसे कि मैंने बोला कि वो अक्षर ऊपर आ गया छोटे वाला, तो क्या करोगे भाई? हमेशा थोड़ी ऐसी कॉम्पोजिशन होगी कि ऊपर वाले सुरों में बड़े अक्षर वाली आएंगे, दीर्घ स्वर ही खुलेंगे, नहीं, कई बार ह्रस्व सुर आ गया तो कैसे गाओगे, वहां पंच कम हो जाता है, वो मॉड्यूलेशन नहीं आता है। तो उसके लिए ये एक्सरसाइज होती है, है ना, बारह खड़ी की एक्सरसाइज जिसे हम कहते हैं, ठीक है। तो इसको अगर आप करते हैं, किस तरह से करना है, पहले तो एक ही सुर पे करना है, एक ही सुर पे बोलेंगे अ ए ई, है ना। लेकिन इसमें ध्यान देने वाली बात क्या है, सुर। ये ना हो कि अगला जैसे ही सेट शुरू हो तो सुर बिगड़ जाए, अ, आ, ऐसा नहीं कि वो प्रेशर से फ्रीक्वेंसी बदल रही है।
फिर भी वो बीट पे करना ठीक है, सिक्सटी पे इस तरीके से, जैसे आ, आ, उसमें भी ठीक है।
ई, आपकी इच्छा है, इच्छा अनुसार है। आप इसको चाहें तो सिक्सटी पे भी कर सकते हैं, चाहे इसको बढ़ाना भी तो है ना धीरे धीरे। ये शुरू तो एक ही में करना है, हाँ शुरू एक ही में करना है, फिर धीरे धीरे बढ़ाना भी है।
हाँ, नहीं बीट पे कर सकते हो तो।
जैसे इसमें आगे भी करना होगा, ये तो सिर्फ अ आ की है, फिर इसके बाद सारे व्यंजन भी जुड़ेंगे, क का के की, है ना। लेकिन उस पर हम बाद में आएंगे, पहले इन बारह सुरों को अच्छे से करके बताइए, क्योंकि जब व्यंजनों पे आएंगे तो हर व्यंजन की अपनी प्रोनाउंसिएशन हमें सुधारना होगा अभी आपका, कि क ख ग घ, है ना। और इसमें फिर बीच में हम नुक्ते भी डालेंगे, क ख ख, है ना, क ख ग घ ख ख, ये सब इन्वॉल्व करेंगे इसमें। तो वो बाद की बात है, वो थोड़ा लंबा चैप्टर है। पहले सिर्फ इन बारह सुरों को करेंगे, फिर हम आते हैं व्यंजनों पर, है ना। और उन व्यंजनों में हम पहले सारे व्यंजन भी जो हमने बारह खड़ी में सीखे हैं, हम जब हमारी जो वर्णमाला में है क ख ग घ य च छ ज झ, है ना, वो सब हम करेंगे। लेकिन उसमें साथ में हम क्या ऐड करेंगे, नुक्ते सारे के सारे, क्योंकि उनको भी तो गाना होता है। क ख ख ख ग घ घ च छ ज ज, है ना, प फ फ, दोनों ऐड करेंगे। जो पांच मैंने साउंड्स बताए थे ना, जो उर्दू में अलग होते हैं और हिंदी में अलग होते हैं, क ख ग ज और फ, ये हिंदी के हैं, और क ख घ ज फ ये उर्दू में आते हैं, है ना। उर्दू में वो वाले पांच भी आते हैं, पर हिंदी में ये वाले पांच नहीं आते हैं, है ना। ये नुक्ते वाले साउंड हैं, ये सिर्फ उर्दू में रहते हैं, और बिना नुक्ते वाले भी हिंदी में उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, लेकिन हिंदी में नुक्ते वाले साउंड्स इस्तेमाल नहीं होते हैं, ठीक है। अगर है तो वो हिंदी का वर्ड नहीं होगा, वो उर्दू का वर्ड होगा, ठीक है। तो ये हम करेंगे। एक बार मुझे करके बताइए, इन बारह अक्षरों को बोल के बताइए, सिर्फ पढ़ंत करिए, एक बार गाइए मत।
जी। अ आ अ आ ई ई ई
अब इसको स्पष्ट करना होगा, ई ई ए ई ए ई, जबरदस्ती मुंह आपको थोड़ा सा वॉलंटरली खोलना पड़ेगा, है ना, तब जाके वो स्पष्ट बनेगा। ए ए ए, हाँ, एप्पल, एप्पल होता है ना, ए से एप्पल, वो वाला है।
ए ए ए ए आ एक ए
ए से एप्लीकेशन, ए एप्लीकेशन, एप्पल, ऐनक, है ना, हाँ, ए ए,
ए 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 है ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ और ओ
हाँ, ओ ओ औ औ औरत। शब्द बोल के देख लीजिए, शब्द बोल के देख लीजिए, अक्षर साफ हो जाएगा। औरत,
औरत ओ ओ ओ और
और, और, मैं और तुम, और,
और ओ ओ ओ
और, हाँ, ओ औ। साउंड्स, इन्हें साउंड्स कहते हैं एक्चुअली में। फनेटिक्स जब हम पढ़ते हैं तो ये साउंड्स हैं बेसिकली, है ना। ये वर्ड्स बाद में बनते हैं, पहले ये साउंड्स हैं, तो इन साउंड्स को साफ करना पड़ता है, है ना। ओ औ, हर अक्षर से रिलेटेड एक शब्द लिख लो, तो जब वो अक्षर बोलना ना आए तो शब्द को बोल के देखो। अ से अनार, आ से आम, ई से इमली, ई से ईख, है ना, या ई से ईसाई, छोटा ई से, है ना। फिर अ आ ई ई उ, ऊ से ऊ, छोटे ऊ से क्या बनेगा?
उल्लू
उल्लू, उल्लू बन सकता ना, ऊ से उल्लू, है ना। बड़े ऊ से ऊन, है ना, ऊ ऊ। फिर ए, ए से एक, एक, एक बनता है, है ना, एकाकी, एकला, है ना। और बड़े ए से ऐनक बनता है, और अंग्रेजी में जाओ तो एप्पल बनता है, है ना, ऐनक, एप्पल, एप्लीकेशन, तो वो ए हो गया। फिर ए ए ओ, ओ से क्या बना? ओ से ओ से ओ से ओ से ओ से क्या बनता है? ओ से ओमकार, ओंकार, ओंकार बन जाएगा, ओमकार, है ना। या फिर ओ से और क्या बन सकता है? ओमनी वैन, <laughs> वो तो अलग हो जाएगा, ओमनी, ओ से,
ओम ओम
है ना, ओ से ओंकार बनता है, और औ से औरत बन जाएगा, और बन जाएगा, है ना।
और ओ ओ
हाँ, औ
ओ
औ औ का साउंड है वो, ए डब्ल्यू डब्ल्यू लिख लो उसके आगे भले
ओ ओ
औ। और अंग से अंगूर है ही है, और अह तो है ही है, अह आपका विसर्ग है वो, आ, आ,
अ अ के आगे एक और ह आएगा या अह में खत्म होगा?
अह, अ ह, ह मतलब विसर्ग, तो दूसरा ह का कोई मतलब ही नहीं है, अह ऐसे खत्म हो जाता है वो।
अह
अंग ह अह, अह साथ में, ऐसे नहीं कि अह, वो साथ में अंग ह, अंग ह, ह की ध्वनि एक मात्रा आगे तक जाएगी।
अंग
अंग अह अह अह, तो एक ही मात्रा में अह आ जाएगा और एक मात्रा तक ह की ध्वनि आगे बढ़ेगी।
अंग अंग
हाँ हाँ, लेकिन वो सुर नहीं, ऐसा नहीं कि अंग ह, ऐसे नहीं, अंग ह, एक ही सुर पे, सुर नहीं बदलना चाहिए, है ना। प्रोनाउंसिएशन का ख्याल रखना बस, और कुछ नहीं। और सुर का, जैसे हमने ओमकार में सुर का ख्याल रखा ना कि पांच अक्षर बोले लेकिन स्पीड बढ़ने से सुर नहीं बदल गया हमारा। अ उ ओ ओम कितनी भी स्पीड में बोलो पर उसका सुर नहीं बदलना चाहिए, उतार चढ़ाव ना हो, एक ही सुर पे जाता रहे। उसी तरह से अ आ ई ई ये पूरा बोलोगे एक ही सुर पे जाता रहे, और आ ई उ औ, है ना, ये ए, ये जो दीर्घ दीर्घ सुर हैं इनको एक एक मात्रा एक्स्ट्रा तक बोलना है।
पहले ये सा पर करेंगे, फिर मैं आपको इसका अगला स्टेप बताऊंगा कि कैसे अलंकार में इसको इन्वॉल्व करते हैं, ठीक है, वो बाद की बात। देखिए अलंकार में उसे इन्वॉल्व करने में रिस्क है, सुर का, सुर का ज़्यादा रिस्क है, इसीलिए मैं पहले सा पर ही करा रहा हूं ये, कि पहले यहां पर पहले स्पष्ट कर लो, क्योंकि अलंकार में जाओगे ना तो वहां सुर बिखरेंगे, है ना, तो बिखरे सुर के साथ गलत प्रोनाउंसिएशन तो वो तो और खराब, बद से बदतर बेड़ा ही गर्क, है ना। पर अपने को क्या करना है, पहले प्रोनाउंसिएशन सुधार लो, फिर सारे गम प ध नि सा आपको मैं स्वरों में करवाऊंगा तो सुर सुधार लो, अब दोनों को साथ में चलाओ, है ना, इस तरह से गायकी बनती है, ठीक है।